हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे लाजवाब स्प्रिंग रोल जिसके लिए हमें चाहिए एक बड़ी कटोरी मैदा छोड़ी कटोरी से अररोट थोड़ा सा नमक और तेल ये पहले हम अररोई स्प्रिंग रोल के लिए रैपर तयार करेंगे उसके बाद स्ट्रफिंग की त कि याइब घार तयार लेते हैं लिसे पहले इसको मिक्स करना है एक बड़े से बाउल में अब हमें इसमें मैदा डालेंगे ऊपि yito धोड़ा सा अरर रोट और ये नमक और थोड़ा सा तेल डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे अच्छे से तेल डालने के बाद इसे हलके हलके पानी लेके हलका हलका इसो गुथेंगे नहीं ज्यादा सॉफ्ट करना है नहीं ज्यादा कड़ा करना है इसको बस, हलका सा पराटे ज़से सामते हैं, वैसा सान के तयार कर लेख't इस जय ले हैं इस जह से पूरा सान ले नि चाहरीदा के बादे क Caesar से 5 मिट्रे ज़नती इसकती है यह बिल्कुल रेड़ी है इसा डाउ आ के लिए ज़्यारा है यह नाही ज्यादा सॉफ्ट है और नाही ज्यादा कड़ा है तो यह बिल्कुल परफेक्ट है रापर के लिए चली आगे स्प्रिंग डॉल की तैयरी करते हैं केंटे बाद यह सेटों का तयार है और इसे हलका सा तेल लगागर हाथ में और इसे हलका हलका इस पर लगाए थोड़ा सा और इसे फिर दो तीर में अच्छा से इसे और थोड़ा सामने ताकि यह और सॉफ्ट हो जाए इसे हमारा तो रैपर है वो बहुत ही अच्छा बने रहे कि इसके आप सांते रहें दो तीन में टक सान लें ताकि और ही चिकना बन जाए यह अब इसे छोड़-छोड़ लोईय में काट लें फिर इसे लोईय तयार कर लें आपको जिस साइज की रैपरों तयार करने हैं उस साइज के लोईय बना कर रख लें अब यह हमने लोईय बना कर एक साइज दियार कर लिया है अब इससे बेलने के लिए इसमने मैदा में थोड़ाशा हम लगाएंगे अटे को रोए को ओर इसे बेलेंगे जरी देबेनेंगे कि इससे बेली और जहां यह अगर चिपगने लगे तो फिर से आटेक को इसमें सटागर इसे बिल्कुल पतला बेलना है जब यह सटने लगे तो अब फिर से आटेक सटागर इसे फिर से बेलने लगें अब इस बिल के तयार है इसे सटेक्ट रख लेते हैं एक हमने बेल कर साइड तयार रख दिया है अब दूसरा इसी के सब्सक्राइब यह पर वह बेल के नहीं पर तयार करने लाएं सब्सक्राइब लेते हुए बेलना है जब चपकने लगे आप इसे फिर से मैंदे लगा लें और इसे बराबर चारों तरप से बराबर बेलें जो भी उस साइज के बराबर हो जाएगी तो इसे इन दोनों को अब जो यह जो जिला हुआ है इस पर थोड़ा सा देल लगाएंगे इस पर तेल लगाएंगे थोड़ा सा अधि ए लगाने के बाद इस पर हलका सा मैंदे को छटा किते हैं अच्छा से तेल लगा दें, तो मैंदा चेड़क दें, फिर अब जो हमने दूसरे तयार करके रखे थे, इसको इसके उपर डाल दें, और इन दोनों को साटाते हुए, अब ने, अब ने, अब ने, अब ने, अब तिस्री लेयर चाढ़ने के इस पर भी थोड़ा सा तेल लग इस साटा कर तीनों को मैदे में लगाते हुए और इससे बेलना है, मैदे पैसे सटा कर अभी से रहा है, इस अच्छी तरह से बेलना है, जिस साइज की हमें चाहिए और बिलकुल पतला कर लेना है, जिस साइज के हमें चाहिए हमने बरावर से बना कर लिए अब यहो गया है अब हम सिर्फ हम साइड कर रख देंगे अब इसी तरीके से हमने और भी बना कर रखना है हमें इसको अपने जो मेरा रापर है उसको आप सेखते हैं सेखने के लिए पहले तवे पर हम तेल इसने हलका साइज तेल लगाएंगे जयाने कि इसमें ज्यादा तेल नहीं लगा है बस हलका सा तेल लगाकर और एक्स्ट्रा घटेल हो तो उससे टिश्यू पीपर से हम अड़ा लेंगे तवा हलका गरम है और इसे बरावत से रख देंगे इसे ज्यादा नहीं सिकना है, बस ठोदा ठोदा कर सिक जाए तो से फिर पलट देना है देखे ये साइट से जब ठोदा छोड़ने लगा है बदेखे हम पलट देंगे ज्यादा नहीं सिखना है उमे देखिए लगबग यह एक तरसे सिख्का तयार है इसी हमें इसी तरह से शेखना है इसे जलाना नहीं है बिल्कुल सौफ इस तरह से सिख्कना है और जब यह सिख्कर तयार हो जाए प्लेट में अलग रख लेना नहीं है बिल्कुल सौफ बना है अब हमें क्या करना ऐसे कि अब यह जब हो जाए तो इससे बस जो हमने तीनों को सटाया था वो अब धीरे-धीरे जब यह हलका ठंडा हो जाए तो धीरे-धीरे से हटा लेना है तो यह आप देखेंगे कि यह एकड़म पतला सौफ रोती बन जाएगा ऐसे करके हमें हमने तीनों लेयर को हटा लेना ध्यान रहें कि यह फटे ना धीरे-धीरे करके इसे अलग कर लेना है तो हमारा रैपर एकड़म बिल्कुल बाजार की तरह तयार है और बिल्कुल शॉफ्ट है और यह बहुत ही लाजवाब बनने वाला है तो आप इससे करते हैं स्टफिंग के लिए हम लिए बन्दागोबी शिम्ला मिर्च वॉइल्ड आलू कुछ प्याज धनिया पत्ता खीरा आप चोहद इसमें गाजर हो या फिर कुछ भी अपने पसंद की सब्जी कुछ भी जो डला जाहे आप डाल सकते हैं तो इससे बारी काट लें इस बारी रिसकता से आप पत्ने पत्तर है पार ग्रेस बार भी घैट लें पत्ने पत्ले ले ऐ मैं सारे सब्जी को काट कर राक है कि थोड़ा सा अज एक दम धीमा रखना है और इसमें अगर आप इस पाइची चाहते हों तो इसमें थोड़ा सा मेंची डालने अब इसमें थोड़ा कर्श किया अध्रक डालने अबार बच्चिव अब्चे मरी में अख 에र्श में और इसे जी आपने इसे Dallas राइक गोपले कर इस पता है अंग जुन रहा प्याज अच्कति पकाते हैं जिन दिमीकल पकाते है लाइक ग्राउन होंकर दी बहुत अच्छा तो देता है यह तो इसकत ज्यां दें प्याज हमारा तही तरीपिब करें जिए अगर यह तरी से नहीं पका शुचि आगने सुझ कि इसे बीशिच में चलाते रहे हैं ताकि ये बिल्कुल भी कड़ाई से ना जबके और ये जले ना जितने आते ना है और इसे हमका अचा लाइट ब्राउंग अंटर पकाना है ये अब सुनहरा रहंग लेने लगा है अब इसमें हम बाकी की चीज़े एके करके डालेंगे जालते हैं ज्याद लखेंगे आज को इसे फिरेश करके पकाएंगे अज़से यूँ ही चलाएंगे ये अज़कास अगर सॉप्ट हो जाए बस हमें इसे सॉप्ट करना है जाहिए जाला कूप नहीं करना है ने पिस सिम्ला पेस फिर अपना हरा रंग फोड़ देंगे यह मारा हलका सा सॉप्ट हो गया है अब इसे हम बाकी की चीज़ों को डालेंगे इसमें टमाटर आल देते हैं अब जयार रखेंगे कि टमाटर को भी अर्षी तरके सब्सक्राइब पकाना है क्योंकि शप्टिंग में जो हमारा प्यार टमाटर भी जान होता है इसमें अच्छे से पकाएंगे अब इसमें हम प्याटर बंदाव को भी डाल लेंगे और जो हमने अलू तयार कियाता काटकर वह भी डाल लेंगे अलू को हम पहले इसमें दाल लें तो वासे शिख जाया है और ध्यान रखेंगे कि ये अलू उबली होई होनी चाहिए कि यहां पर हमें स्टफिन को बहुत जाड़ा फ्राइब नहीं जाता है कि यहां पर समझाने के बाद हम बंदाव को भी डालने चाहिए आत इसमें आवज चाहिए तो गाजाय को डाल सकते हैं काटकर मटर डाल सकते हैं यह हमने भेज परिया नहीं बना रहे हैं आप चाहिए तो इसमें ट्राइब ही डाल सकते हैं या पर पनीर बगर डाल सकते हैं इसमें अब इसको हम हर्के से चलाएंगे ज्याने है इसके भी ज़्यादा हमें नहीं पताना है बस बंदेव भी को थोड़ा में सॉफ्ट हैं राच बिल्कुल दीमी दीमी है पड़ेज में एक तोड़ा सा हल्दी डाल लेंगे अगिए उसके तोड़ा सा लाल में पाउडर यह इसमें अगर गला स्पैसी नहीं खाने तो आप ना भी डाल सकते हैं और प्थोड़ी दे नमाज प्राटर रुसा डालेंगे तोड़ी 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 दमाज सापी है और इसे अच्छे से चलाएंगे अब यह जाला आपका हो जाए तो इसमें थोड़ा साम अजीने मोटर डालेंगे लटबग आता चमच अजीने मोटर थोड़ा साव विनेगर डालेंगे इसमें यह भी लगवाग एक टेबल स्कून तोड़ाचा सोया सॉस यह भी हारे टेबल स्कून अजीने चला देंगे अजीने में बहुत अची सुगान आने लगी है यह हमारा जो स्कून है बहुत अचा टेयर हो रहा है और यह लाजवाब बने वाल है तो आप इस पर अचा फ्राइब करें यह हमारा लगवाग पक्के तयार है इसनिये हम अब तोड़ा से धनिया पत्ता और थोड़ा सा खू पूदीने की पत्ते को इसमें डाल लेंगे और तोड़ा धनिया पता डाल लेते हैं और थोड़ा पूदीने की पत्ता इसको बारीक चॉप किया हुआ है अब इसे बारीक काट लें तो पूदीने पता हो डाल देते हैं अब तुछ से ला लेते हैं अब तोड़ा लेते हैं तुदान बहुत ही अख्यारी है इसे फोड़ा सा अब ये लास इस्टेस पर थोड़ा सा इसको स्टीम में पकने जाते हैं इसे थोड़ा देर के लिए भाग के तयार है इसे फिकन को अटाना है अब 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 तयार है दलाते हो गए अब अब रुगर नाफिवियां अब दलाते हो गोडा भाग वे जाते हुए अब तयार कर लें इसमें थोड़ा सा मेयदा और दोड़ा सा पानी प्लाप देशी शुड़ाइब कशिशन पर ढश्तर हैं धर तक म बनाना था है गरीं इस ता था शूचनाँ प्ला बाइने लेते हैं अब इसमें थोड़ा सा स्टफ डालते हैं % करता स्टफ डालते हैं और यही यो घ्रेशन परिया थो इसमें चपकाने की काम करेकर यही के उरुधाइस ठीफ में यहीं है यह बैटल लगाने के बाद इसे रूकर देना रोल कर शेब देना है इसे इस तरह से लपेटा एक बार एक बार इस तरीके से लपेटा और फिर इसे रांड शेब देना है ऐसे और ये वन राउं और सेकंड राउं तो ये हमारा एक रोल तयार हो चुका है इस तरीके से मैंने और दो तीन रोल तयार करके रख चुका है तो आप देख लें इस तरीके से और बागे सारे रोल आपने तयार करके रखने है अब हमारा तेल गर्म हो चुका है तो इस पर ट्राइ कड़ें कि या ये गर्म है या नहीं तो यह हमारा तेल बिल्कुल गर्म हो चुका है अब इसे तीरे तीरे करके अपना जो मेरे रोल है वो डाल देंगे और इसे हल्का हल्का करके लाइट ब्राउन होने तक तलेंगे दिनी आइस पर तलेंगे और इसे हल्का हल्का चलाते रहेंगे बिल्कुल ज़्यदा जोड़ नहीं लगाना है कि यह बहुत ही अभी सॉफ्ट है इसे हल्का सुनाना तर हुआने तक पकना है इसलिए ठीली देल से अलट बलट कर देंगे उपर नीचे पूरा सुना रहा है इसे एक दम लाइट ब्राउन है डॉन तक दलना है यह एक तरफ सीख चुका है अब दूसी तरफ भी अच्छे से हो जाए उसे बस उतार लेना है यह बहुत सुनाना अच्छा लग रहा है और यह स्वाजिस्ट भी बना हुए ज़ाटे बेह निकाल लेना वाकित तेल नो शोख कर लेना पर निकाल के इससे अब हम गारनिसींग करेंगे आप गारनिसींग कर लेना है अब जिस तर्षे आप जिस्थ से बना सकते हैं यह हमारा फिट स्प्रिंग रोल रेडी है थैक्स पर वाचिंग थैंक यू